तो इस तरह से हमने सिस्टम, सराउंडिंग, बाउंड्री, इसके बारे में कुछ जानकारी ली, फिर उसके बाद टाइप्स ऑफ सिस्टम भी देख लिया और उसके ऊपर कुछ प्रॉब्लम्स भी कर लिए, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं कि माइक्रोस्कोपिक एंड मैक्रोस्कोपिक अप्रोच क्या है। थर्मोडायनामिक एनालिसिस अप्रोच, सबसे पहला जो है वो है माइक्रोस्कोपिक अप्रोच और दूसरा जो है वो है मैक्रोस्कोपिक अप्रोच। तो इसको हम लोग समझते हैं आखिर में ये क्या चीज है, ठीक है। हमें ये चीज पता है कि जो थर्मोडायनेमिक सब्जेक्ट हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है, इसमें आप देखेंगे कि जो ज्यादा से जो मेजोरिटी पोर्शन है वो पूरा का पूरा थ्योरेटिकल है, ठीक है, फॉर्मूला बेस्ड है, लॉज है, कंसेप्ट है। और किसी भी सिस्टम को स्टडी करने के लिए हमें इन दोनों अप्रोच में से किसी एक अप्रोच का यूज करना होता है। तो ये जो अप्रोच है to analyse the thermodynamic system, इसको हम लोग जानते हैं कि इस अप्रोच में क्या क्या होता है। सबसे पहला तो ये जो माइक्रोस्कोपिक अप्रोच है ये क्या है वो देख लेते हैं। पहले मैं एक एग्जांपल लेता हूं, एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं। ये मेरे पास एक पिस्टन सिलेंडर डिवाइस है और इसके अंदर कोई तो गैस भरी हुई है, ये गैस है, कोई भी गैस है। मैं एज्यूम करता हूं कि चलो इसमें नाइट्रोजन गैस भरी हुई है और इसका कुछ तो टेम्परेचर होगा, लेट से टेम्परेचर जो है वो है 60 डिग्री सेल्सियस। तो अब अगर मैं माइक्रोस्कोपिक अप्रोच की बात करूं तो इसमें क्या होगा, इसमें हम लोग ये जो मेरा गैस जो सिस्टम है मेरा, मैं क्या करूंगा, इसमें जो इंडिविजुअल मॉलिक्यूल्स हैं मैं उसको टारगेट करूंगा। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे कि ये जो मेरा गैस है नाइट्रोजन गैस, अगर मैं इसको इतने से पोर्शन को जूम करके देखूं, ठीक है, जूम करके, तो ये जो नाइट्रोजन गैस के मॉलिक्यूल्स मुझे कुछ इस तरह से दिखाई देंगे, ठीक है। ये गैसेस स्टेट में है तो इसके लिए ये दूर दूर मॉलिक्यूल्स दिखाई देंगे।
अब माइक्रोस्कोपिक अप्रोच में क्या होता है कि मैं इंडिविजुअल मॉलिक्यूल को टारगेट करके स्टडी करूंगा। हर एक मॉलिक्यूल के लिए क्या इक्वेशन होगा, फिर उसका क्या स्टेट है, ये मैं इसमें करने वाला हूं, ठीक है। माइक्रोस्कोपिक में क्या होगा कि हम लोग इंडिविजुअल मॉलिक्यूल को टारगेट करेंगे और उसको स्टडी करेंगे। बट अगर प्रैक्टिकली आप मुझे बताइए क्या ये फिजिबल होगा माइक्रोस्कोपिक अप्रोच से सिस्टम को स्टडी करना? नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर ये जो मेरा सिस्टम होगा उसमें ना जाने कितने सारे मॉलिक्यूल्स होंगे, और अगर इंडिविजुअल मॉलिक्यूल को मैं स्टडी करने जाऊंगा तो सिस्टम जो है वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, उसको स्टडी करना फिर इजी नहीं होगा, वो टफ हो जाएगा, लेंदी हो जाएगा प्रॉब्लम, ठीक है। तो ये जो माइक्रोस्कोपिक अप्रोच है ये बन जाता है complicated and lengthy, complicated and lengthy, क्योंकि ये मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं इंडिविजुअल मॉलिक्यूल को टारगेट करूं, फिर उसके लिए इक्वेशन लिखूं, फिर उसके लिए अलग अलग फॉर्मूलाज यूज करूं, और फिर जो मुझे पैरामीटर जो मुझे फाइंड करना है वो मैं फाइंड करूं। तो ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, तो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। अब दूसरा जो है वो हम लोग देखते हैं मैक्रोस्कोपिक अप्रोच, मैक्रो। अब इसमें क्या होगा, इसमें मैं इंडिविजुअल मॉलिक्यूल को टारगेट नहीं करूंगा, इसमें मैं क्या करूंगा, इस पूरे सिस्टम में जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं उनका जो एवरेज है वो कंसीडर करूंगा, और वो कंसीडर करने के बाद उस पैरामीटर को लेके स्टडी करूंगा। तो इसमें क्या होगा, इंडिविजुअल मॉलिक्यूल्स को टारगेट किया मैंने, इसमें मैं क्या करूंगा, we will take average of the molecules, ठीक है। तो जो भी मॉलिक्यूल्स हैं और उसके अंदर जो भी एनर्जी है उन सबका मैं एवरेज लूंगा और वो कंसीडर करके मैं इस सिस्टम को स्टडी करूंगा, ठीक है। तो ये इसकी वजह से क्या हो जाता है, ये जो मैक्रोस्कोपिक अप्रोच है ये होता है फास्ट एंड इजी, क्योंकि मुझे माइक्रोस्कोपिक लेवल पे क्या हो रहा है मुझे उसकी जरूरत ही नहीं है, मुझे उस पर ध्यान नहीं देना है, मुझे जो बड़े लेवल पे जो एनर्जी है उसको टारगेट करनी है, उन सबका एवरेज लेके उसको स्टडी करना है, ठीक है। तो इस तरह से ये जो माइक्रोस्कोपिक अप्रोच है वो यूज नहीं होता है, ठीक है। ये ये जो अप्रोच है ये लेबोरेटरी में जहां पे एकदम क्रिटिकल सिचुएशन होती है, जहां पे एक एक मॉलिक्यूल को टारगेट करना होता है, वहां पे ये स्टडी की जाती है। जैसे इलेक्ट्रॉन, ठीक है, फिर पॉजिट्रॉन, जो एकदम माइन्यूट पार्टिकल्स हैं, माइन्यूट मॉलिक्यूल्स हैं, उनको स्टडी करने के लिए माइक्रोस्कोपिक अप्रोच यूज किया जाता है। और जो सिस्टम उतना क्रिटिकल नहीं है, नॉर्मल सिस्टम है, उसके लिए हम लोग मैक्रोस्कोपिक अप्रोच को प्रिफर करते हैं। तो अगर इसमें आपको कुछ डाउट है तो अपने क्वेश्चन को नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पोस्ट कर देना, मैं उसका रिप्लाई आपको तुरंत दूंगा, ठीक है। तो अब हम लोग जो नेक्स्ट कंसेप्ट है उसको देखते हैं, वो है Continnum. Continnum, अब Continnum क्या चीज है पहले उसको समझ लेते हैं। Thermodynamics में जितने भी सिस्टम हम लोग स्टडी करेंगे उसको हमें क्या करना है, उसको सिंप्लीफाई करके स्टडी करना है। उसमें बहुत सारे एजम्पशन को कंसीडर करके स्टडी करना है। तो Continnum में क्या होता है कि जनरली अगर मैं गैस की बात करूं, ठीक है, अगर ये मान लो मेरे पास एक कंटेनर है और उसके अंदर ये भरा हुआ है गैस, तो अगर मैं इसे माइक्रोस्कोप से देखूंगा, अगर इतने पोर्शन को मैं माइक्रोस्कोप से देखूं तो आप देखोगे कि ये जो मॉलिक्यूल्स हैं गैस के वो कुछ इस तरह से दूर दूर होंगे, ठीक है, काफी दूर दूर होंगे। तो इनके बीच में क्या है, ये सब गैप्स है, ठीक है, मतलब गैप्स मतलब वॉइड स्पेसेस हैं। तो Continnum में क्या होता है कि मैं ये अज्यूम करता हूं कि ये पूरा का पूरा जो मॉलिक्यूल्स है, ठीक है, ये जितना भी मॉलिक्यूल्स है इनके बीच में जो स्पेस है वो निग्लिजिबल है। तो यही है Continnum का ऑब्जेक्टिव कि no void space, void space system के अंदर है ही नहीं, पूरा का पूरा कंटिन्यूअस सब्सटेंस भरा हुआ है। तो ये है मेरा Continnum. अब नेक्स्ट जो है कंसेप्ट उसके बारे में बात करते हैं, ये है मीन फ्री पाथ। क्या होता है मीन फ्री पाथ, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। इसका डेफिनेशन है कि average distance travel by the molecule between two successive collision. अब उसको हम लोग जरा एक एग्जांपल लेके स्टडी करते हैं कि ये बोलना क्या चाहता है। ये मान लो ये मेरा एक मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल नंबर 1, ठीक है, ये मॉलिक्यूल नंबर 1 है, ओके। और अगर मैं गैसेस की बात करूं तो उसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं, लेकिन मैं इस एग्जांपल को अंडरस्टैंड करने के लिए एक थोड़े बहुत ही मॉलिक्यूल्स लेके इसमें बताऊंगा, ठीक है, सिर्फ 2-3 मॉलिक्यूल्स लूंगा। ये है मेरा एक दूसरा मॉलिक्यूल, ठीक है, यहां पे है, और एक मॉलिक्यूल रखा है यहां पे। अब क्या होगा, अब अगर गैस है तो जाहिर सी बात है ये जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो एक जगह स्टेशनरी तो रहेंगे नहीं, वो यहां वहां मूव होंगे। तो मान लो कि ये जो मॉलिक्यूल है वो स्ट्राइक हो गया इससे, ठीक है, ये स्ट्राइक हुआ, ये हो गया मेरा पहला कोलिजन, ठीक है, क्या हो गया, ये पहला कोलिजन हो गया, इसको मैं फर्स्ट कोलिजन। और उसके बाद इसको स्ट्राइक करने के बाद ये जो मॉलिक्यूल पहले इसको स्ट्राइक किया, फिर उसके बाद यहां पे चला गया, ठीक है, स्ट्राइक करने फर्स्ट टाइम इसको स्ट्राइक किया, फिर उसके बाद ये यहां चला गया। तो ये है मेरा दूसरा कोलिजन। तो लेट से ये जो डिस्टेंस इसने ट्रैवल किया वो है d1 और ये जो डिस्टेंस इसने ट्रैवल किया d2, तो इन दोनों का एवरेज क्या होगा? The average will be d1 plus d2 by 2। तो ये है मेरा मीन फ्री पाथ। तो डेफिनेशन के हिसाब से आपको समझ में आ गया रहेगा कि ये एक्चुअल में है क्या, कि average distance travel by the molecule between two successive collision. तो एवरेज कितना डिस्टेंस उसने ट्रैवल किया बिटवीन टू सक्सेसिव कोलिजन। मैं यहां पे इसकी डेफिनेशन भी लिख देता हूं, average distance travel by the molecule between two successive collision। तो ये है मेरा मीन फ्री पाथ। तो इस वीडियो को यहीं फिनिश करते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आगे के टॉपिक को कवर करेंगे, ठीक है। तो बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें।